हम हम यहाँ पे देखेंगे हमने डाटा तो शेयर करना है, बट हमने क्या करना चाहते हैं कि वी जब डाटा शेयर करें तो वो read-only मोड में हो, ताकि जो हम जिस कंटेनर के साथ डाटा शेयर कर सकते हैं तो वो सिर्फ उसको रीड कर सके, उसके अंदर कुछ चेंजेस ना कर सके। तो हम देखते हैं कि इसको कैसे करना है। तो सबसे पहले हम एक वॉल्यूम क्रिएट कर लेंगे। उसके लिए हम वही कंसेप्ट यूज़ करेंगे कि create volume during container creation. तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एक सी फाइव नाम का कंटेनर क्रिएट कर रहे हैं, किस इमेज से, अल्पाइन से। और हम क्या स्पेसिफाई कर रहे हैं, माइनस वी ऑप्शन के साथ कि हमारे पास एक वॉल्यूम क्रिएट कर देना वेब डाटा नाम का, और उसको यहाँ पे माउंट कर देना अल्पाइन के वेब डाटा फोल्डर में। और हम हम इसके अंदर कुछ डाटा डाल देंगे। ये किस कमांड से, इको कमांड से, वेलकम टू वेब सर्वर। तो ये डाटा हम, और कौन सी फाइल इसके अंदर करेंगे अब create, index dot H T M L वाली फाइल क्रिएट कर रहे हैं, क्योंकि बाद में हम इसको क्या करेंगे, ए, किसी वेब सर्वर के कंटेनर के साथ माउंट करेंगे। तो हमने यहाँ पे जो डाटा डाल दिया वेलकम टू वेब सर्वर, तो यहाँ पे क्रिएट, तो, तो यहाँ पे एक index dot H T M L file बना दी, उसको वेरीफाई भी कर लिया, एग्जिट कर दिया। तो हम देखेंगे कि हमारा वॉल्यूम क्रिएट हो गया है वेब डाटा नाम का। उसको आप, अब हमने क्या करना है, इसको इसको हमने शेयर करना है। अब हमने शेयर पर किस मोड में करना है, read-only मोड में। तो हमारी जो कमांड है docker container run minus daemon mode में, जो हमारे कंटेनर का नाम वेब रख रहे हैं हम, माइनस वी से हमने जो वो वॉल्यूम क्रिएट किया वेब डाटा, उसको किसके साथ माउंट करेंगे, user local Apache two H T doc, क्योंकि हम जो इमेज यूज़ कर रहे हैं वो अपाचे वेब सर्वर की इमेज यूज़ कर रहे हैं। बट यहाँ पे हमने कॉलम दे के ये भी ऑप्शन स्पेसिफाई कर सकते हैं किस मोड के अंदर। तो हम चाहते हैं कि ये माउंट तो करे read-only मोड में। तो जैसे ये कंटेनर चलाएंगे तो ये हमारे कंटेनर, एक पहले वाला भी अल्पाइन वाला भी कंटेनर चल रहा है, और दोनों कंटेनर की इंफॉर्मेशन हो जाएगी। तो ध्यान रखना जैसे हम एल एस माइनस ए करते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमने minus capital P option use किया है, तो ये एक जो कंटेनर का एटी पोर्ट है उसको एक रैंडम पोर्ट जो है होस्ट पोर्ट पे उसके साथ रिलेशन बना देगा। इस केस में वो दिख शो कर रहा है तो जो पोर्ट है three two seven six eight. तो हम ये वेरीफाई कर लेते हैं ई लिंक्स। तो इससे हमें ये पता लगता है कि वो जो डाटा था वो डाटा उसके अंदर हमने क्या डाल रखा था, वेलकम टू वेब सर्वर। तो ये डाटा हमारा अब असेस, इससे ये भी पता लग जाता है कि हमने कस्टम वेब पेज कैसे हमने क्रिएट करना है। बट हम जो मेन चीज़ देखना चाहते हैं कि वेरीफाई करना चाहते हैं क्या ये जो हम कंटेनर, ये जो कंटेनर है जो read-only में माउंट किया डाटा, क्या इस कंटेनर के अंदर जाके हम इसमें चेंजेस कर सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो उसके लिए हम ये कमांड चलाएंगे डॉकर कंटेनर एग्जीक्यूट। हम चाहते हैं कि जो हमने वेब वाला कंटेनर क्रिएट किया सा अपाचे की इमेज से, तो हम उसको इंटरेक्टिव मोड के अंदर जाना चाहते हैं और कौन सा शेल ओपन करना चाहते हैं, बैश।
तो हम ये बाय डिफ़ॉल्ट हमें user local Apache two folder के अंदर ले लेगा, ले जाएगा। पी डब्ल्यू से हम चेक कर सकते हैं। उसके अंदर हमारी कौन सी इंपॉर्टेंट डायरेक्टरी है, एच टी डॉक्स, तो हम उसके अंदर चले जाएंगे। फिर टी पी डब्ल्यू डी से देख लेंगे। पी डब्ल्यू डी होता है प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी, तो ये हमें दिखा देता है कि ये वाली डायरेक्टरी है। एल एस से हम अगर हम चेक करेंगे तो हमारे पास index dot H T M L file आएगी। उसको क्या कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं क्या डाटा है। तो भाई जो हमने लिखा था वही डाटा है। अब हम क्या कर रहे हैं, इसके अंदर कुछ चेंजेस करना चाहते हैं डाटा के लिए, तो हम उसमें क्या स्पेसिफाई कर रहे हैं, command cat append symbol use कर रहे हैं। जैसे ये कहेंगे तो यहाँ पे वो क्या मैसेज दे रहा है, read-only file system. इसका मीनिंग अगर हमने ro मोड में किया है, कई बार हम नहीं चाहते कि कंटेनर जो है उस डाटे को चेंज कर सके, तो हम उसको read-only में कर सकते हैं। तो यहाँ पे वो नहीं करने दे रहा चेंज। अब हम जब एग्जिट करेंगे, एग्जिट करके हम क्या करेंगे, अब हमें ये नहीं चाहिए क्योंकि तो हम जो वेब है और सी फाइव कंटेनर है उसको स्टॉप कर देंगे, फिर रिमूव कर देंगे और वेब डाटे वाले को भी रिमूव कर देंगे। इसका मीनिंग अगर हम ro ऑप्शन यूज़ करते हैं तो वो आपका read-only फाइल सिस्टम हो जाता है, उसके अंदर आप चेंजेस नहीं कर पाओगे। तो ये वाला इसका एक और बेनिफिट ये हुआ कि इस एक्सपेरिमेंट का कि इससे ये भी पता लग जाता है कि अगर आपने कस्टम पेज डिस्प्ले करवाना है तो वो कैसे करवाओगे आप, तो ये भी है।